Hey guys, welcome back to my channel. मैं रूपम, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। I hope आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज का टॉपिक क्या है कि मैं अपनी शादी का एल्बम दिखाना चाहती हूँ आप लोगों को। मतलब मैं, मेरी शादी ना लॉकडाउन में हुई, तो ऐसा कुछ मैं उस टाइम ब्लॉग व्लॉग नहीं बनाती थी, ऐसा कुछ भी नहीं था, मतलब सोशल मीडिया से मैं अटैच थी ही नहीं। नॉर्मल मतलब बस ऐसे फ़ोन यूज़ करती थी, लेकिन मुझे बनाना चाहिए था। मैं अभी भी सोचती हूँ काश मैं पहले स्टार्ट की होती तो मैं आज कहाँ से कहाँ होती, कितने लोग मुझसे जुड़ जाते, कितने लोग मुझसे जानते और कितने लोगों का प्यार आशीर्वाद मिलता। कोई नहीं, अभी भी मिल रहा है और मैं सोचती हूँ ऐसे ही प्यार बना रहे। तो गाइज़ ये हमारी शादी का एल्बम है। तो यहाँ पे ये फ्रंट है, हम यहाँ पे दुल्हन बने हुए हैं और ये हमारे दूल्हे राजा मतलब मेरे हस्बैंड जी और मैं हूँ। ये एल्बम बनाया है, अभी जल्दी में ही आया हुआ है। सोच लीजिए, शादी हमारी लॉकडाउन में हुई और तीस जून को हुआ था, दो हज़ार बीस में ही हुआ था। शादी का डेट एक बार अप्रैल में पड़ा था, तो फिर मार्च में ही लॉकडाउन हो गया था। फिर उसके बाद शादी पोस्टपोन हुआ, फिर उसके बाद कैसे भी करके जून में हो गया, लास्ट जून थर्टी जून को हुआ। तो शादी हो गई हमारी। फिर उसके बाद वीडियो भी है उसका, तो मैंने सोचा एल्बम पहले दिखा लेती हूँ और अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। इन्होंने लॉकडाउन में ही शेरवानी लिया था और मैं लॉकडाउन में लहंगा ली थी, मतलब जो भी मिल जा रहा था, मतलब कोई ऑप्शन उसमें ढूंढना नहीं था, क्योंकि सबको प्रॉब्लम था उस टाइम। सभी को पता होगा मतलब कितना ज़्यादा झेलना पड़ा होगा जिनकी जिनकी लॉकडाउन में शादी हुई होगी। और ये है हमारी फैमिली, हमारे ससुराल के साइड के। ये है हमारे इंगेजमेंट का, जो कि एक साल पहले हो रखा था, तो वो भी इसी में ऐड है। और ये हमारे हस्बैंड जी और रेड साड़ी में जो बगल में है वो बड़ी दीदी, भाभी, मम्मी पापा, ये सब हमें भाई लोग। ये मेरे बिट्टू अदिति हैं और ये पापा जी हैं वो वहाँ के दिल्ली के, और भैया हैं बाबू गोद में। और ये अन्नू दी जो है मेरी, उनके सास ससुर जी हैं ऊपर जो हैं। सो स्टार्ट हो गया यहाँ इनका जनेऊ हो रहा है। हमारे यहाँ जनेऊ का रिवाज है, इनका जनेऊ हो रहा था। हल्दी से पहले जनेऊ ज़रूरी होता है और मतलब ऐसे बहुत सारे लोग शादी से पहले भी करवा लेते हैं, लेकिन यहाँ पे शादी के टाइम हो रहा है। और यहाँ इनको हल्दी लगने जा रहा है, कितना अच्छा लग रहा है मुझे ये पिक बहुत पसंद आती है इनकी। ये मेरे गोलू मोलू <laughs> हस्बैंड जी बहुत <laughs> तब गोलू मोलू थे, अभी तो इस टाइम वीक हो गए हैं, थोड़े पतले दुबले, इनका थोड़ा डाइट चल रहा है। और यहाँ पे सब लोग हल्दी वल्दी लगा रहे हैं। और ये मेरे गांव की भाभी हैं, ये मेरी भाभी हैं, और बाबू लगा रही है, चीनू बाबू लगा रही है अपने अंकल को।
हल्दी और मतलब अच्छे से एंजॉय किए। ये बाबू है, उत्कर्ष बाबू कितना छोटा था तब, अब तो इतना बड़ा हो गया है। और ये आंटी लोग हैं मोहल्ले के, यहाँ हमारे कॉलोनी की भाभी भी साथ में है। और ये बच्चा पार्टी है, आ, आ, वो वंदिता है, सलोनी है और आयुषी है और पापा हैं, ये बाबू हैं, मतलब सब लोग, ये सब हमारी फैमिली है। और इंट्रो तो मैंने बता ही दिया है कौन कौन है, तो आपको पता ही चल जा रहा होगा कि कौन कौन है। तो आप वीडियो देखिए और इन्जॉय करिए और ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद दीजिए। हमारी शादी का एल्बम देखिए।
हे गाइस, ये हैं मोनू भैया जिनकी सिस्टर की शादी होने वाली है और उनके यहाँ मुझे जाना है, बुलाए हैं। और ये यहाँ पे बारात निकल चुकी है मम्मी और ये हमारे यहाँ का हनुमान मंदिर है जहाँ पे हम अक्सर मंगलवार को जाते रहते हैं। बड़ी दीदी, मम्मी सब लोग मतलब बारात लेकर निकल लिए हैं मंदिर के लिए। और ये हमारे हीरो जी <laughs> कितने अच्छे लग रहे हैं, नज़र न लगे किसी की, थू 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 थू, थू मेरी न लगे। और सब लोग यहाँ डांस कर रहे हैं, भांगड़ा डांस, मेरी भाभी दीदी सब लोग डांस कर रही हैं। मतलब उस टाइम मतलब जो भी मिल जा रहा था उसी में सब अरेंज कर लिए थे। मतलब कोई ये नहीं था कि हमको ये ऐसा वाला डीजे वैसा वाला, क्योंकि लॉकडाउन का टाइम था भाई। ये हमारी गायत्री माता हैं, इनका भी दर्शन कर लीजिए। सब वहाँ पे मंदिर में भी गए थे। और ये हमारे गुरु जी हैं दुबे जी, इन्होंने हमारी शादी करवाई थी। ये हमारे घर के मतलब पंडित जी हैं। और यहाँ पे हीरो जी शर्मा जी हमारे फ़ोटो शूट करवा रहे हैं, बिल्कुल जैसे लग रहा है ना शेरवानी की ऐड कर रहे हैं, अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छी लग रही है। ये पिक मुझे बहुत अच्छी लगती है इनकी। अच्छा अच्छा पोज भी दे रखे हैं एकदम हीरो जैसे, हीरो हैं ही हीरो जैसे क्या मतलब मेरे हीरो तो यही है, मेरे पापा फिर ये मतलब मेरे लाइफ में तो दो हीरो हैं और मेरे भाई लोग, अरे मैं काउंट कराऊंगी तो बहुत हीरो हो जाएंगे <laughs> लेकिन पर्सनली यही है। और ये हैं हमारे जीजा जी और ये हमारे बड़े भैया लोकेश भैया जिन्होंने हमारी शादी करवाई थी। तो यहाँ पे हो रहा है तिलक, तिलक का चल रहा है। और ये इनके फ्रेंड हैं साथ में। और देखिए कैसे मास्क वास्क लगाए थे उस टाइम, भाई कोरोना था तो इसलिए बच के भी रहना था तो <laughs> लेकिन सब लोग बोल रहे थे हटा दो हटा दो, फ़ोटो टाइम हटा दो। यहाँ पे स्वागत के लिए हमारे घर वाले खड़े हैं, ससुराल वालों का मतलब स्वागत के लिए हमारे भाई पापा सब लोग जितने भी थे सब लोग खड़े थे माला वाला लेके। और ये हमारे पापा और यहाँ के पापा जी को हम गले में माला वाला डाल रहे हैं और स्वागत के लिए पैर वैर सब लोग एक दूसरे को छू रहे थे, गले लग रहे थे। और ये हमारी परियाँ जो कि <laughs> बड़ी बच्ची, गोलू, दीदी, भाभी सब लोग। और मेरी दो तीन सिस्टर नहीं आ पाई थी शादी में क्योंकि वो लोग फंस गई थी दिल्ली में, आना बहुत मुश्किल था तो इसलिए आ नहीं पाई थी, तो वो लोग नहीं है इसमें। ये देखिए हमारे भैया जी, लोकेश भैया, मैंने जैसे बताया ना कि जिन्होंने हमारी शादी करवाई तो वो ही हैं। और ये मैं यहाँ पे दुल्हन वाला जो पोज़ होता है तो वही वाला ये पोज़ उस टाइम इस उस टाइम मुझे इतनी हँसी आ रही थी। वो लोग ऐसे दो तीन कैमरामैन वाले खड़े थे, अब मैम ऐसे ऐसे पोज बनाइए, वैसे हंसिए, ऐसे ऐसे, मतलब बहुत अजीब सा लग रहा था। और ये जो बगल में टी शर्ट पहनी हुई है लाइनिंग में, ये मेरा मेकअप की थी। और ये पिंक साड़ी में मेरी प्रज्ञा भाभी जो कि मेरे भाई की वाइफ है, और मेरी बुआ यहाँ पे दही गुड़ खिला रही हैं। और यहाँ पे हमारे यहाँ आंगन में ही शादी होती, शादी स्टार्ट हो गई थी। और जैसे ऐसा कुछ था नहीं कि जयमाल वयमाल होगा, जो भी था शादी के टाइम सब हो गया था, उसी में जयमाल हुआ, सब कुछ हुआ। मतलब अलग से कोई स्टेज स्टेज अलाउ नहीं था ना, क्योंकि भीड़ नहीं बनाना था। और अगर स्टेज होता तो काफ़ी भीड़ हो जाता और उस टाइम भीड़ करना नहीं था। और ये सब मेरी सिस्टर हैं, प्रिया हैं, रिया हैं, सब लोग मतलब बहुत प्यारे सब लोग दिख रहे थे। प्रज्ञा, सारे लोग बहुत ज़्यादा अच्छे दिख रहे थे, बिल्कुल हीरोइन जैसे। और मतलब सब ना बहुत अच्छे से सब मैनेज कर लिए थे लॉकडाउन के टाइम में भी। और यहाँ पे मैं आंगन में आ गई हूँ शादी के लिए। ये देखिए हमारा जयमाल ऐसे ही हुआ था, बिल्कुल सिंपल तरीके से एक दूसरे को माला बनाते। हमारे यहाँ गायत्री का एक चद्दर लेकर ही शादी पूजा पाठ करते हैं, तो वही हम लोग ये कंधे पे रखे हुए हैं। यहाँ पे जयमाल हो गया, फिर हम लोग पे फूल आशीर्वाद बरसा मतलब। और ये मेरे भाई कन्यादान करने के लिए, और ये जो बीच में है बड़ा सा भी, ये भाभी हैं प्रज्ञा, और भाई मेरा है बीच में बगल में, उन्हीं के बगल में। ये हम लोग इधर बैठे हुए हैं शादी के लिए, पोज दे रहे थे उस टाइम। यहाँ फिर हवन स्टार्ट हो गया था शादी के बाद, वो जयमाल के बाद फिर हवन हुआ, फिर उसके बाद वो कन्यादान हुआ, मतलब मेरे भाई ने किया था, भाई और भाभी ने, और बड़े भैया भाभी ने शादी करवाया था। तो यहाँ पे फेरे हम लोग ले रहे हैं, फेरे स्टार्ट हो गए थे। वीडियो में कभी अलग से डालूँगी और एल्बम से ऐसे आप समझ सकते हो कैसे कैसे क्या रस्में हो रही हैं। ये हमारा सिंदूर दान हो रहा, हमको सिंदूर लगा रहे हैं और बहुत अच्छा लग रहा था उस टाइम। मेरी आँख में खुशी के आंसू थे और बहुत अच्छा लग रहा था। मतलब हम लोग की शादी जैसे जैसे हुई ना, मतलब कोरोना टाइम में इतना प्रॉब्लम था, लेकिन फिर भी अच्छे से सब कुछ मैनेज हो गया, कोई दिक्कत नहीं आई, बहुत अच्छे से हो गया, सब कुछ अच्छे से हो गया, कहीं से कोई कमी नहीं हुई।
और फिर उसके बाद ये मेरा पोज़ था, फिर शादी हो गई थी, फिर आशीर्वाद सबका ले रहे थे हम लोग, हवन हो गया था, सब कुछ हो गया था। तो फिर उसके बाद आशीर्वाद लेके और फिर वो कैमरामैन बोला आप इधर देखिए उधर देखिए, तो हम लोग सिंपल तरीके से आप मैंने बोल दिया आप, उन्होंने बोल दिया, मैं तो उस टाइम कुछ बोल नहीं रही थी क्योंकि मैं ब्राइड थी, दुल्हन थी, तो दुल्हन को सर ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए। इनका मैं आशीर्वाद यहाँ पे ले रही हूँ। और फिर उसके बाद हमारे यहाँ दही गुड़ खिलाया जाता है, मतलब ससुराल में भी खिलाया जाता है, लेकिन जब शादी कंप्लीट हो जाती है तो मायके में भी खिलाया जाता है दही गुड़, जहाँ देवते का घर होता है ना, हमारे यहाँ देवते का घर जिसको बोलते हैं, जिस घर में शादी होके नई दुल्हन आती है, जैसे लड़कियों की शादी हुई तो वो भी रूम में जाती हैं। और मॉर्निंग के टाइम में ये खिचड़ी खा रहे हैं, तो मेरे भाई चेन पहना रहे हैं और फिर उसके बाद ये पापा मेरे बगल में रिंग पहना रहे हैं। और ये दुनिया के सबसे, वर्ल्ड के सबसे अच्छे मेरे पापा। और ये देखिए बैठकी का स्टार्ट हो गया, <laughs> कितना मस्ती किए थे, बाप रे बाप, सब लोग इनका बैंड बजा दिए थे, काजल, लिपस्टिक, बिंदी, अरे पता नहीं क्या क्या क्या, इनकी हालत देख सकते हो आप, कितना चंपू बना दिए इनको। और ये मेरी भाभियाँ हैं, सब दीदी लोग हैं, सब लोग हैं, आंटी हैं, सक्कू हैं, सब लोग हैं। ये माड़ो हिलाते टाइम का है, ये पापा सबको गिफ्ट दे रहे हैं, पापा पापा जी को रिंग पहना रहे हैं। और हमारे यहाँ रिवाज़ है जब मतलब माड़ो हिलाया जाता है फिर उसके बाद गोल्ड का कुछ देते रहते हैं, तो फिर हमारे यहाँ रिवाज़ यही है गोल्ड का रिंग देना। तो यहाँ पे पापा हमारे गोल्ड का रिंग पहना रहे हैं। और फिर मॉर्निंग के टाइम का जब ये लोग खाना वाना खा लिए थे, फिर उसके बाद चले गए थे। हमारे यहाँ शादी के दूसरे दिन होती है विदाई, लेकिन दूसरे दिन अच्छा डेट नहीं था, दिन नहीं अच्छा था, हमारे यहाँ मान था उस दिन का। तो जैसे नियम होता है ना कि अक्षत अगर उनके घर में पहुँच जाए फिर वो दूसरा दिन माना जाता है। फिर सेकेंड टाइम में वो मतलब दो बजे के बाद ये लोग फिर आ गए थे, फिर लेने हमको आ गए थे। फिर ये विदाई के टाइम का मैं उस टाइम कितना रोई थी। और ये मैं दुल्हन बन के मेरे भाई और भाभी सब लोग लेकर आ रहे थे। ये मोमेंट ना सबसे गंदा सा होता है मतलब लड़कियों के लिए। शादी से पहले कितनी खुशी थी, ये ले लें वो ले लें, लेकिन जब ये आता है टाइम ना तो हर किसी के आँख में आँसू आ जाता है। ये मेरे पापा, जो कि मैं अपने पापा को गले से लगा रखी थी, मैं मैं नहीं जाऊँगी, मैं नहीं जाऊँगी, और पता नहीं क्या क्या बोले थे। पापा बोले ज़्यादा दूर नहीं जा रही हो कहीं, बस खलीलाबाद ही जा रही हूँ, जब मन करेगा तभी आ जाना। ये मेरे पापा हैं, भाई हैं, सब लोग हैं। ये फ़ोटो देख लेती हूँ ना अभी भी मुझे बहुत ज़्यादा इमोशनल मैं हो जाती हूँ। आप वीडियो देखिए और एंजॉय करिए।
ये विदाई हो गई, हम अपने ससुराल पहुँच गए थे तो उस टाइम कलर वलर नहीं हुआ था, मैं अलग से फ़ोटो डाल दे रही हूँ अभी। अब मेरा घर कैसे दिखता है मैं बता देती हूँ। यहाँ पे हमको मतलब पता नहीं क्या होता है, जब दुल्हन आती हैं तो पानी से धार वार चढ़ाया जाता है और बहुत यहाँ का अलग ही कुछ नियम था, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। बस वही पता है कि वो जो होता है मौनी, उसमें पैर रख के आना था, वो हमारे यहाँ भी रिवाज चल रहा था। और जब नई दुल्हन आती है तो गोद में एक नया बच्चा मतलब छोटा बेबी रखते हैं। नया बच्चा नहीं, सॉरी मिस्टेक हो गया, मतलब छोटा बेबी गोद में रखते हैं, शुभ माना जाता है। ये देखिए हमको इसी में चलना था। अरे बाप रे, इतना मुश्किल था। एक तो सैंडल पहन रखे थे हाई हील्स का और इसकी वजह से और प्रॉब्लम हो रही थी। फिर भी कैसे कैसे करके हम लोग आ गए थे। और यहाँ पे दही गुड़ यहाँ पे भी खिलाया जा रहा है, इनके यहाँ भी वही रिवाज था। और <laughs> मेरी चुन्नी बहुत ज़्यादा हल्की थी तो मैं तो पहले से दिख रही हूँ। ये इन्हीं के सिस्टर की शादी है जो ब्लैक शर्ट में पहने हुए हैं। ये हमारे हस्बैंड के बेस्ट फ्रेंड हैं, अरुण भैया, प्रखर भैया और ये सब शक्ति भैया, ये सब इनके बेस्ट फ्रेंड हैं। बेस्ट फ्रेंड नहीं, मैं तो इनको बोलती हूँ आपकी गर्लफ्रेंड है वो सब। <laughs> मैं तो बाद में, पहले वही लोग हैं। और ये हमारे एल्बम का एंडिंग। तो गाइस कैसा लगा हमारा शादी का एल्बम, कैसे लगे हम सब, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे न्यू बने हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अपने फैमिली फ्रेंड जो भी आप मतलब यूज़ करते हैं, इंस्टा, you Twitter और यूट्यूब जो भी आप यूज़ करते होंगे प्लीज़ शेयर करिएगा। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में गाइस, ऐसे ही प्यार आशीर्वाद बनाए रखिए। बाय, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye, love you to all my YouTube family.